नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RAHUL यादव और आप सभी का स्वागत है INVEST right की एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो का जो टॉपिक मैंने रखा है वो आप लोगों के जो कमेंट्स आ रहे थे उसके ऊपर ही मैंने रखा है, क्योंकि काफ़ी लोग इस टॉपिक पर कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर हम एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो अपने लिए बनाना चाहते हैं। इसमें दो फंड्स हमें देखने को मिल रहे हैं, एक हमें Multicap देखने को मिल रहा है और एक हमें flexicap देखने को मिल रहा है। तो कौन सा mutual fund, किस कैटेगरी को हम अपने पोर्टफोलियो में शामिल करें जो हम एक अच्छा डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बना सकें, और दोनों में मेनली डिफरेंस क्या है उसके बारे में भी वीडियो में ज़रूर डिस्कस कीजिएगा। तो आज की वीडियो में प्रॉपर डिस्कस करेंगे multicap versus flexi cap mutual funds के बारे में। इस वीडियो को देखने के बाद जो भी flexicap और multicap funds के बारे में आपके मन में डाउट है सभी पूरी तरह से क्लियर हो जाएंगे और आप अपने लिए एक बेहतर डिसीजन भी ले पाएंगे। तो वीडियो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव, वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा क्योंकि यहाँ एक एक चीज़ मैं आप सभी को समझाऊंगा बिल्कुल सिंपल भाषा में। यही हमारे चैनल का मोटिव है कि जो भी चीज़ समझाई जाए वो एकदम सरल भाषा में आप लोगों तक पहुंचाई जाए, ताकि आप लोग इन चीज़ों को बहुत ही ध्यान से समझ सकें और इन्वेस्टमेंट करके सही रिटर्न्स पा सकें। देखिए दोस्तों, Multicap flexicap बिल्कुल बेसिक से सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा, बिल्कुल बेसिक पर आपके सामने मैं यहाँ डिस्कस करूंगा। चलिए थोड़ा सा मैं लिख देता हूँ। कुछ लोग कमेंट्स भी कर रहे थे कि सर थोड़ा सा वीडियो में एडिटिंग आप कीजिए, थोड़े स्लाइड्स वगैरह ऐड कीजिए। देखिए, होने को तो वीडियो में कुछ भी एडिट किया जा सकता है, लेकिन जो चीज़ें बिल्कुल बेसिक से समझने में मज़ा है ना, वो स्लाइड्स में आपको इतना ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा। एडिटिंग मैं कर दूंगा वीडियो की, उसमें इतना मज़ा नहीं आएगा। जो आप ये लाइव सीखते हैं ना चीज़ों को, इनमें ज़्यादा मज़ा है। आप अगर मेरी वीडियो को ध्यान से देखेंगे, अनकट वीडियो होती है, मैं कोई कट भी नहीं लेता हूँ। जो भी चीज़ बना रहा हूँ डायरेक्टली रिकॉर्ड हो रही है और आप तक पहुँच रही है। तो ये चीज़ ज़्यादा कारगर है मेरे हिसाब से। चलिए फिलहाल टॉपिक पर बात करते हैं। देखिए, Multicap, Multicap और इधर हम लोग रख लेते हैं flexicap. कुछ भी कंफ्यूजन लगे किसी भी तरह का, बेझिझक कमेंट कीजिएगा। आपका जो कमेंट होगा उसको मैं ज़रूर पढ़ूंगा और उस पर मैं रिप्लाई करने की भी पूरी कोशिश करूंगा। देखिए, Multicap को पहले समझिए। Multicap में सेबी का नियम, सेबी का नियम हर एक कैटेगरी पर लागू होता है। Multicap में सेबी का नियम यह कहता है कि आप मिनिमम 25% पैसा, मिनिमम जो 25% पैसा है वो आप तीनों कैटेगरी में निवेश करेंगे। किसमें? लार्ज कैप में भी निवेश करेंगे, आप मिड कैप में भी निवेश करेंगे और आप स्मॉल कैप में भी निवेश करेंगे। तभी तो एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बनेगा। इसलिए तो ये कैटेगरी बनाई गई है ताकि आपका पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाइड हो सके। आप एक ही फंड में निवेश करें, large cap, mid cap, small cap तीनों में निवेश हो। यानी कि मिनिमम 75% पैसा आपको इक्विटी में निवेश करना ही करना है, ये सेबी का नियम यहाँ कहता है। बाकी का जो 25% बचेगा वो फंड मैनेजर के डिसीजन पर छोड़ दिया गया है। वो चाहे तो इसको लार्ज कैप में बढ़ा लें, चाहे तो मिड कैप में बढ़ा लें और चाहे तो स्मॉल कैप में वो बढ़ा सकते हैं। अब बात करते हैं flexicap पर।
वैसे तो देखिए नाम से ही क्लियर है, फ्लेक्सी कैप है, फंड मैनेजर को फ्लेक्सिबिलिटी दी गई है। यहाँ सेबी का नियम ये कहता है कि आपको मिनिमम, मिनिमम जो 65% पैसा है वो आपको निवेश करना है, स्टॉक्स में आपको निवेश करना है, इससे कम नहीं करना है। अब ये आपकी मर्जी है कि आप लार्ज कैप में कितना रखते हैं, मिड कैप में कितना रखते हैं और स्मॉल कैप में कितना रखते हैं। ये आपके ऊपर छोड़ दिया गया है, यानी कि फंड मैनेजर के ऊपर छोड़ दिया गया है कि आप अपने हिसाब से इसको रख सकते हैं। ये तो हो गई एक जनरल बात। प्रैक्टिकली बात करते हैं देखने में क्या आता है, क्योंकि फंड्स को भी हम लोग देखते हैं, रिटर्न्स में भी डिफरेंस हम देखते हैं, रिस्क में भी डिफरेंस हम देखते हैं। देखिए जनरली देखने में ये आता है, वैसे तो सभी फंड्स की बात नहीं कर रहा हूँ, जनरली एक बात कर रहा हूँ। फ्लेक्सी कैप में जैसा कि हम देखते हैं ज़्यादा जो एलोकेशन है वो हमें मोस्टली लार्ज कैप में देखने को मिलता है। लार्ज कैप में अगर यहाँ हम बात करें Multicap की, यहाँ जो ज़्यादा एलोकेशन है वो हमें मिड कैप और स्मॉल कैप में देखने को मिलता है। ये एक जनरली बात मैं आपको बता रहा हूँ। इस हिसाब से जो Multicap कैटेगरी है वो फ्लेक्सी कैप के मुकाबले थोड़ी सी हायर रिस्क की हो जाती है, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ी सी ज़्यादा हायर रिस्क की हो सकती है। कारण क्या है, यहाँ लार्ज कैप में एलोकेशन थोड़ा सा ज़्यादा है और यहाँ मिड कैप और स्मॉल कैप में एलोकेशन थोड़ा सा ज़्यादा हमें देखने को मिलता है। थोड़ा थोड़ा सा ये डिफरेंस हमें देखने को मिल जाता है। और थोड़ा सा ध्यान से समझिए, देखिए यहाँ सेबी के नियम के अनुसार मिनिमम 25-25 तीनों कैटेगरी में रखना ही है। अब मार्केट कंडीशन कह रही है कि इस समय स्मॉल कैप में निवेश नहीं करना चाहिए, लेकिन सेबी का नियम है कुछ भी मार्केट कंडीशन बने minimum 25 small cap, minimum 25 mid cap, minimum 25 large cap में निवेश करना पड़ेगा, ये कंडीशन है। यहाँ सेबी का नियम ये कहता है कि आपको फ्लेक्सिबिलिटी है, फंड मैनेजर को लगता है इस समय स्मॉल कैप से एग्जिट कर लेना चाहिए, लार्ज कैप में एलोकेशन बढ़ाना चाहिए, बिल्कुल यहाँ फंड मैनेजर कर सकते हैं, चाहे तो लार्ज कैप को बढ़ा लें, चाहे तो मिड कैप को बढ़ा लें, चाहे तो स्मॉल कैप को बढ़ा लें। ये एक बेसिक डिफरेंस आप समझिए, दोनों में हमें यही देखने को मिलता है। थोड़े से मैं आपको फंड्स भी यहाँ दिखाऊंगा, रिटर्न्स पर भी बात करेंगे कैसे हमें देखने को मिले हैं। देखिए सबसे पहले मैं flexi cap funds आपके सामने शो कर रहा हूँ, थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं ताकि आराम से आप इसको समझ सकें। देखिए ये flexi cap funds है, क्वांट का फ्लेक्सी कैप है, 7713 करोड़ रुपए का फंड साइज है। रिटर्न्स पर अगर मैं बात करूं, पिछले पांच साल में 37% के रिटर्न्स, पिछले पांच साल में 37% के रिटर्न्स इस फंड ने जनरेट किए हैं। अगला फंड jm flexicap है, इसके अगर रिटर्न्स की बात करें 27% के आसपास के रिटर्न्स पिछले पांच साल में हमें देखने को मिले हैं। अगला parag parikh flexicap है, यहां भी लगभग 27% के रिटर्न्स हमें देखने को मिले हैं पिछले पांच सालों में। अगला फंड HSBC की तरफ से है, यहां हमें लगभग 26% के रिटर्न्स देखने को मिले हैं। और अगला HDFC flexi cap है, 25.81 लगभग लगभग ये रिटर्न्स हमें देखने को मिले हैं। सबसे ज़्यादा रिटर्न्स क्वांट flexicap ने यहाँ जनरेट किए हैं। ये Flexicap funds थे, ये टॉप फाइव Flexicap funds थे। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाकी अगर आप कहेंगे तो मैं कमेंट्स में भी आपको बता दूंगा। कुछ Multicap funds भी देख लेते हैं। देखिए ये Multicap funds है, इसको भी थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। ठीक है, Multicap funds सबसे पहले यहाँ भी क्वांट का एक्टिव फंड हमें देखने को मिलता है। इसके जो रिटर्न्स है पिछले पाँच साल में 33.99% के हमें देखने को मिलते हैं। अगला महिंद्रा मनु लाइफ का Multicap fund है, 29.68% के रिटर्न्स हैं। उसके बाद निपॉन इंडिया Multicap है, 27.82 के रिटर्न्स हैं। उसके बाद Nippon India Baroda multi cap plan है, इसके रिटर्न्स 26.58% के हमें देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों ये कुछ mutual funds थे फ्लेक्सी कैप और Multicap कैटेगरी के जिन्होंने रिटर्न्स शानदार बनाए। अब देखिए थोड़ा सा हमने इन चीज़ों को समझ लिया है कि हाँ डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बनाने के लिए हम फ्लेक्सी कैप को भी रख सकते हैं, Multicap को भी रख सकते हैं, लेकिन मेरे लिए कौन सा बढ़िया है? अब मेरे लिए कौन सा बढ़िया है ये सब डिपेंड करेगा मेरे रिस्क टॉलरेंस पर और मेरी ड्यूरेशन पर। मैं कितने समय के लिए निवेश कर रहा हूँ और मेरे रिस्क टॉलरेंस क्या है, मैं कितना रिस्क ले सकता हूँ, तब मैं अपने लिए एक सही mutual fund यहाँ चूज़ कर पाऊँगा। देखिए दोनों कैटेगरी बढ़िया हैं, अगर आप चाहें तो दोनों को भी ऐड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप एक बड़ा पोर्टफोलियो बना रहे हैं, आपकी जो मंथली इन्वेस्टमेंट है वो ज़्यादा है, एसआईपी का अमाउंट आपका ज़्यादा है, आप Flexicap Multicap दोनों को भी ऐड कर सकते हैं। जब भी ऐड करें दोनों को, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, अगर आप फ्लेक्सी कैप ऐड कर रहे हैं उसमें लार्ज कैप में लोकेशन ज़्यादा है तो कोशिश कीजिए Multicap में ऐसा फंड रखिए जिसमें मिड कैप और स्मॉल कैप में लोकेशन ज़्यादा हो, लार्ज कैप में 25 और 30 के आसपास ही हो, ताकि जो है डाइवर्सिफिकेशन आपका बढ़िया तरह से हो सके। आप थोड़ा सा सेक्टर्स को भी देख सकते हैं कि कौन से सेक्टर्स हैं, आपस में बहुत ज़्यादा ओवरलैपिंग तो नहीं हो रही है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखकर आप दोनों फंड्स को भी अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। बाकी ये कुछ बेसिक से डिफरेंस थे जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए Multicap और Flexicap fund के बारे में। जब आप एक बैलेंस पोर्टफोलियो, एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो अपने लिए बनाएंगे तो ये वीडियो आपके बहुत काम आएगी। आप समझ जाएंगे कि मुझे फ्लेक्सी कैप कितना रखना है और Multicap कितना रखना है। तो दोस्तों यही आज की वीडियो का टॉपिक था। उम्मीद करता हूं कि टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई मैं आपको ज़रूर करूंगा। बाकी रिकमेंडेशन नहीं है, केवल educational पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाई गई है। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, पसंद आई हो तो लाइक शेयर भी कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।